Hello friends, good morning, welcome back to my channel. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो देखना लास्ट तक, अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्रेंड्स, अभी सुबह का टाइम है, अभी मैं नहा के आई हूँ और मैं बाल धो के नहाई हूँ, इसीलिए थोड़ी ठंड लग रही है। और आज मैं बना रही हूँ matar paneer की सब्ज़ी। सबको खाने का मन था और सबको अच्छा लगता है, मुझे भी पसंद है, तो वही मैं बना रही हूँ। फ्रेंड्स, मैं अपने तरीके से बनाती हूँ, मैं बता रही हूँ मैं कैसे बनाती हूँ। मैं सबसे पहले पनीर को कट कर लेती हूँ छोटे छोटे पीस में और फ्राई कर लेती हूँ। मैं हर सब्ज़ी को सरसों तेल में ही बनाती हूँ, तो सरसों तेल में ही फ्राई कर लेती हूँ। और हल्का ब्राउन जब हो जाता है तो फिर इस पनीर को मैं निकाल कर ठंडा पानी में नमक डाल के एक कटोरी में रखा है, उसी में डाल दूँगी। इससे पनीर सॉफ्ट रहता है और अच्छा लगता है खाने में जब सब्जी बनने के बाद। और फ्रेंड्स, आप लोग कैसे बनाते हो बताना, और मैं ये इसी तरीके से बनाती हूँ। कमेंट करना आप लोग, आप लोग कैसे बनाते हो। और फ्रेंड्स, ये पनीर को फ्राई करने के बाद ठंडा पानी में डाल दूँगी। और फ्रेंड्स, इसके बाद मैं कढ़ाई में तेज़ पत्ता, जीरा ये सब डाल दूँगी, हींग। और उसके बाद जो पेस्ट बना के रखी हूँ, टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च, ये सब का पेस्ट बना के रखी हूँ, वो डाल दूँगी। और उसी में सूखा मसाला जैसे कि धनिया, जीरा, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा तेगी मिर्च और सब्जी मसाला या पनीर मसाला है तो वो भी डालूँगी। आप कुछ भी डाल सकते हो, मैं सब्जी मसाला डाल रही हूँ यहाँ पर। और फ्रेंड्स, उसको फ्राई करूँगी और फ्राई करने के बाद फिर मैं मटर बॉयल करके रखी हूँ, मटर भी डालूँगी। और फ्रेंड्स देखिए मैं बना रही हूँ। फ्रेंड्स, matar paneer की सब्ज़ी मुझे लगता है सबको ही पसंद है और ये मैं अपने तरीके से बना रही हूँ। मैं ऐसे ही बनाती हूँ। मैं सारा सूखा मसाला एक कटोरी में डाल लेती हूँ जितना डालना है, और पानी डाल के पेस्ट बना लेती हूँ। फिर उसको फ्राई करती हूँ तेल में। देखिए ये पेस्ट है, टमाटर, प्याज, ये सब का पेस्ट, ये भी मैं अभी डाल देती हूँ। एक ही साथ डाल के सबको एक ही साथ ही फ्राई कर लेती हूँ।
और फ्रेंड्स, ये सब्ज़ी मेरे यहाँ सबको ही बहुत पसंद है और आप लोग एक बार बना के देखना, आपको भी अच्छी लगेगी। और अगर अच्छी लगे तो आप लोग ऐसे ही बनाओ। और फ्रेंड्स, सब्ज़ी तो सब एक ही तरीके से बना, बनाते हैं, नमक, हल्दी, मसाला, लेकिन थोड़ा सा अगर चेंज कर दोगे तो सब्ज़ी का टेस्ट ही बदल जाता है। थोड़ा सा अगर सब्ज़ी में टेस्ट बदल दोगे, कुछ भी चीज़ हल्का सा भी चेंज करोगे तो सब्ज़ी का एक टेस्ट ही अलग हो जाता है। इसमें मैं टमाटर, प्याज, लहसुन ये सब पीस के डाली हूँ, अदरक, मिर्च, तो इसका एक टेस्ट ही अलग हो जाता है। और थोड़ा सा तेगी मिर्च भी डाल दी हूँ तो कलर आ जाता है। और लास्ट में इसमें गरम मसाला डालूँगी तो टेस्ट और ही भी अच्छा लगता है। और एक बार मेरे तरीके से बना के देखना। और इधर मैं पूरी का आटा मिला रही हूँ, पूरी सबको खाने का मन है, कचौड़ी। तो आटा में मैं अजवाइन, नमक और थोड़ा सा रिफाइंड डाल दी हूँ। उसके बाद अच्छे तरीके से मिला के फिर गुनगुना पानी से आटा को गूँथ लूँगी। इससे पूरी बहुत ही अच्छी सॉफ्ट बनेगी और अच्छी लगती है। और फ्रेंड्स, आप लोग कैसे बनाते हो कमेंट करना। देखिए मैं आटा गूँथ रही हूँ और आटा गूँथ चुका है और इसकी मैं पूरी कचौड़ी बनाऊँगी, पूरी कहिए चाहे कचौड़ी। और ये बहुत ही खास्ता और अच्छा बनता है और पूरी मेरे यहाँ सबको ही पसंद है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं पूरी बहुत कम बनाती हूँ। कारण ये कि मेरे हस्बैंड को पूरी कचौड़ी ये सब पसंद नहीं है, तेल वाला चीज़। वो तेल वाला चीज़ से परहेज ही करते हैं और कम खाते हैं, उनको ये सब पसंद नहीं है। और फ्रेंड्स देखिए, ये उबला हुआ मटर मैं डाल रही हूँ। मसाला जब फ्राई हो गया तो उबला हुआ मटर हल्का सा एक सीटी में लगा दी थी, जो कि मटर सॉफ्ट हो जाए। और इसको इसके साथ मैं भून लूँगी। और फ्रेंड्स देखिए, पानी में डाली हूँ पनीर को, पानी सहित ही इसमें डाल दूँगी मैं, सब्जी में पानी सहित ही डाल दूँगी। और देखिए, हम लोगों को ग्रेवी थोड़ा ज़्यादा पसंद है तो मैं थोड़ा ज़्यादा ही पानी डाली हूँ। ऐसे ये जब बॉयल होगा तो थोड़ा कम हो जाता है। और फ्रेंड्स, इधर मैं कचौड़ी बना रही हूँ, वो बेल रही हूँ और कचौड़ी बना के सबको दूंगी खाने, बच्चे लोग को, ये लोग को भी भूख लग गई है। और फ्रेंड्स, जो भी हो, वीडियो बनाने में मुझे बहुत ही अच्छा लगता है। और आप लोग बताना मेरी वीडियो कैसी लगती है आप लोगों को। और मुझे तो वीडियो बनाना अच्छा लगता है, इसीलिए मैं बना रही हूँ कंटिन्यू। और आप लोग वीडियो मेरा देखते नहीं हो ढंग से, देखा करो मेरे वीडियो को। और कुछ भी वैसा लगे तो कमेंट करो, ख़राब अच्छा जो भी हो तो आप कमेंट कर लो। और फ्रेंड्स देखिए, यहाँ पे मैं डाल दी हूँ इसमें गरम मसाला और ये सब्ज़ी बनकर तैयार है। आप इसमें कसूरी मेथी या फिर धनिया पत्ता भी डाल सकते हो।
और मैं यहाँ पे नहीं डाली हूँ क्योंकि मेरे पास अभी है नहीं, ख़त्म हो गए। और देखिए फ्रेंड्स, ये कचौरी बनकर तैयार है, कितनी अच्छी बनी है और बहुत ही खास्ता और अच्छा बनता है। हल्का सा रिफाइन आटा में डाल देने के बाद ना कचौरी का टेस्ट ही एक अलग हो जाता है। और बच्चे लोगों को तो बहुत ही पसंद है कचौरी मेरे यहाँ। और आप लोग बताना, आप लोग कैसे कचौड़ी बनाते हो और कमेंट करना। मैं तो ऐसे ही बनाती हूँ। देखिए ये बन के तैयार है, कितना अच्छा बना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं थाली लगा चुकी हूँ और थोड़ा सा पूजा कर रही हूँ गैस चूल्हा में, चूँकि मैं अभी नहा के आई थी और कुछ भी मैंने खाया नहीं है, तो मैं सोची थोड़ा पूजा कर लूँ। और फ्रेंड्स देखिए ये थाली तैयार है, कचौड़ी है, सब्जी है, दो गुलाब जामुन है, छोटी वाली छोटी वाली गुलाब जामुन बहुत टेस्टी लगती है और धनिया की चटनी है। और फ्रेंड्स ये वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। Take care and bye bye.